वर्तमान bihar की सरकार के संरक्षण में दंगा, फसाद, हिंसा, लूट, मार, अपराध, चोरी, डकैती सबके संरक्षण करता यही महागठबंधन की सरकार है जो नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में चल रही है। इसलिए माननीय गृह मंत्री जी ने कहा कि हमारी सरकार आएगी, मैं दंगाइयों को उल्टा लटका दूंगा। क्या बात करेंगे? कोई डर रहा है इनसे? चोर भी डर रहा है इनसे कि हम चोरी करेंगे तो कुछ नहीं होगा, डकैती करेंगे कुछ नहीं होगा, दंगा करेंगे कुछ नहीं होगा। ये बड़ा बड़ा जो रेल मंत्री, कौन मंत्री और मुख्यमंत्री सोलह सत्रह साल रहे, किसकी ताकत के बल पर? तो भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छी थी, अब बहुत खराब हो गया है। जन्ने देख ली खीर रोने के लिए फिर क्या बात करेंगे ये लोग? जनता के सामने जा सकते हैं इनके नेता? अरे भाजपा शासित राज्य में कहीं एग्जाम्पल बता दो, हम चुनौती देते हैं कि दंगाई वहां सर भी उठाने की कोशिश करता है। हमारे भारतीय जनता पार्टी की जहां जहां राज्य में सरकारें हैं वहां हिम्मत है किसी को कि अगर हमारे भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो बनेगी ही, अगर नहीं बनेगी ही, और वहां पर अगर दंगाई दंगा करने का या हिंसा फैलाने की कोशिश करेगा, उल्टा लटका दिया जाएगा। हमारे शासन में देख ले उल्टा लटका रहा है कि नहीं लटका रहा है। मैं समझता हूं कि जो बोलने वाले लोग हैं अपने गिरवान में झांकें। आज से पहले गुणगान करते थे, यही यही भारत की सरकार का गुणगान करते थे, मोदी जी की सरकार का। रिकॉर्ड देखिए इनका, सात महीना आठ महीना में सब परिवर्तन हो गया, हरदा परिवर्तन।
नमस्कार, news4nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ धीरज सिंह। नालंदा और सासाराम में सांप्रदायिक हिंसा को लेकर अब महागठबंधन की सरकार की ओर से कहा जा रहा है कि वहां पर भाजपा और संघी की साजिश बताई जा रही है। हमारे साथ है भाजपा के सांसद रामकृपाल यादव जी। सर, उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और खासकर जो महागठबंधन सरकार है उनकी ओर से बार बार ये कहा जा रहा है कि भाजपा और संघ की साजिश के तहत ही सासाराम और नालंदा में हिंसा की गई थी।
अपने नाकामियों को छुपाने के लिए ये सारी बातें कही जा रही है। बिल्कुल नाकारे निकम्मी है सरकार, लोगों को मौत की नींद सुला रही है, दंगा और फसाद और हिंसा में पूरे bihar को जला रही है, और उसी का परिणाम है सासाराम की घटना और नालंदा की घटना। क्या बात करेंगे ये लोग?
इनके संरक्षण में ही ये सारा कुछ हो रहा है। वर्तमान bihar की सरकार के संरक्षण में दंगा, फसाद, हिंसा, लूट, मार, अपराध, चोरी, डकैती सबके संरक्षण करता यही महागठबंधन की सरकार है जो नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में चल रही है। अपने कमियों को छुपाने के लिए, अपने फेल्योर को छुपाने के लिए ये आरोप लगा रहे हैं विपक्ष पर, भारतीय जनता पार्टी पर। प्रूफ कर सकते हैं, कर लीजिए प्रूफ, शासन तो आप ही के पास है। नाकारे निकम्मे लोग हैं, शासन का रोब होना चाहिए तब दंगाई घर में घुसेगा। इसलिए माननीय गृह मंत्री जी ने कहा कि हमारी सरकार आएगी, मैं दंगाइयों को उल्टा लटका दूंगा। क्या बात करेंगे? कोई डर रहा है इनसे? चोर भी डर रहा है इनसे कि हम चोरी करेंगे तो कुछ नहीं होगा, डकैती करेंगे कुछ नहीं होगा, दंगा करेंगे कुछ नहीं होगा। बिल्कुल फेल हो चुकी है सरकार, शासन इनका। नाकारे निकम्मों की फौज खड़ा करके रखा है इन्होंने, और अपराधियों का मनोबल बढ़ गया है।
आप उनको फेलियर सरकार बता रहे हैं, लेकिन मंत्री विजय चौधरी उनका कहना है कि भाजपा और संघ की बड़ी साजिश थी दोनों जिलों में बड़ा सांप्रदायिक दंगा फैलाने की, लेकिन उनकी सरकार की ओर से इस पर लगाम लगा के बहुत कम स्तर तक ही किया गया।
भारतीय जनता पार्टी नहीं हुआ होता तो इन लोग का चेहरा नहीं चमकता। नीतीश कुमार जी के इनकी सरकार को बनाने में किसका हाथ है? आठ महीना पहले तक कहां थे? अठारह साल किसके कार्यकर्ताओं के किसके वोट पर राज किया है? क्या बोलेंगे विजय चौधरी जी? लगातार जो सत्ता का सुख भोग रहे हैं, भोगते ही क्या बात करेंगे ये लोग? भारतीय जनता पार्टी खराब थी तो क्यों उनके साथ आए थे? भारतीय जनता पार्टी आ, के बगैर ये कदम चल पाते? ये ये बड़ा बड़ा जो रेल मंत्री, कौन मंत्री और मुख्यमंत्री सोलह सत्रह साल रहे, किसकी ताकत के बल पर? तो भारतीय जनता पार्टी बहुत अच्छी थी, अब बहुत खराब हो गया है। जनने देख ली खीर रोने के लिए फिर क्या बात करेंगे ये लोग? जनता के सामने जा सकते हैं इनके नेता? आने दीजिए ना, औकात बता देंगे 2024 और 25 में कहीं पता पता रहेगा इन लोगों का। महागठबंधन, महागठबंधन, जनता दल यू सबका सफाया कर देगा। इतना गुस्से में है इनके नाकार। कुछ काम हो रहा है शिक्षा में, स्वास्थ्य में, पानी में, बिजली में, विकास में? अपना पीठ खुद थपथपा रहे हैं।
कहते हैं कि सरकार, केंद्र सरकार का कोई सहयोग नहीं है। केंद्र सरकार अगर आज खींच ले हाथ तो इनको वेतन देने के लिए कर्मचारी के पास पैसा रहेगा, विकास के बाद छोड़िए। अभी ही नहीं पुल पुलिया बना रहे हैं तो छोटा छोटा काम नहीं कर पा रहे हैं। कहते हैं मैं नया रोड नहीं बनाऊंगा, इनके अधिकारी कहते हैं मेरे पास पैसा नहीं है। क्या बात करेंगे ये लोग? हर मुकाम पर ये वर्तमान महागठबंधन की सरकार, नीतीश कुमार जी के नेतृत्व वाली सरकार फेल हो चुकी है। क्या बात करेंगे ये लोग?
एक सवाल है सर कि गृह मंत्री पिछले दिनों bihar दौरे पर थे, नवादा की जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा था कि पूर्ण बहुमत की सरकार bihar में आएगी तो जो दंगाई है, जो हिंसा करने वाले लोग हैं, उनको उल्टा करके सीधा कर देंगे। इस पर आरजेडी की ओर से कहा जा रहा है कि जहां भाजपा शासित राज्य है वहां पर दंगाइयों को इस तरह से क्यों नहीं करते हैं।
अरे भाजपा शासित राज्य में कहीं एग्जाम्पल बता दो, हम चुनौती देते हैं कि दंगाई वहां सर भी उठाने की कोशिश करता है। हमारे भारतीय जनता पार्टी की जहां जहां राज्य में सरकारें हैं वहां हिम्मत है किसी को, रोब से शासन चलता है, रोब है इनका। और ठीक कहा हमारे यशस्वी गृह मंत्री ने कि अगर हमारे भारतीय जनता पार्टी की सरकार तो बनेगी ही, अगर नहीं बनेगी ही, और वहां पर अगर दंगाई दंगा करने का या हिंसा फैलाने की कोशिश करेगा, उल्टा लटका दिया जाएगा। हमारे शासन में देख ले उल्टा लटका रहा है कि नहीं लटका रहा है। वहां दंगा कहीं बतावे एक एग्जाम्पल, गुजरात से लेकर जहां जहां हमारा राज्य है। इसलिए मैं समझता हूं कि सरकार अपनी नाकामियों को छुपाने के लिए भारतीय जनता पार्टी और विपक्ष पर आरोप लगाने की प्रयास कर रही है।
एक आखिरी सवाल है कि सासाराम और जो नालंदा की जो घटना है उस पर गृह मंत्री ने राज्यपाल से बात करके वहां सेंट्रल फोर्सेज को अनुमति दी, लेकिन अब lalan singh की ओर से कहा जा रहा है कि गृह मंत्री को बार बार इस तरह चीज़ें की करने की जरूरत नहीं, राजभवन में ही एक अपना ऑफिस खोल लेना चाहिए।
भारत की सरकार की जिम्मेवारी है गृह मंत्रालय का कि हिंदुस्तान के किसी भी कोने में हिंसा फैलाने वाली ताकत और व्यवस्था फैलाने वाली ताकत, देश तोड़ने वाली ताकत रहेगी तो सरकार उसको नियंत्रण करेगी। और गृह मंत्री जी ने महामहिम राज्यपाल जी से बात करके अपने जिम्मेदारियों का निर्वहन किया है और निश्चित तौर पर चिंता वाजिब है और सेंट्रल फोर्स देने का काम किया है। मैं समझता हूं कि जो बोलने वाले लोग हैं अपने गिरवान में झांकें। आज से पहले गुणगान करते थे, यही यही भारत की सरकार का गुणगान करते थे, मोदी जी की सरकार का। रिकॉर्ड देखिए इनका, सात महीना आठ महीना में सब परिवर्तन हो गया, हरदा परिवर्तन।
हृदय परिवर्तन हो गया आठ महीना में। इनका बाहर का प्रेस और मीडिया, आप तो मीडिया में है ना, देखिए निकाल करके और पार्लियामेंट के अंदर देखिए, उस समय क्या था भारतीय जनता पार्टी, उस समय क्या था भारत की सरकार। इसलिए जहां कहीं भी हिंदुस्तान के किसी कोने में अगर हिंसा फैलाने वाली ताकत, देश तोड़ने वाली ताकत, अव्यवस्था फैलाने वाली ताकत सर उठाने की कोशिश करेगा तो केंद्र की सरकार बर्दाश्त नहीं करेगी, उसके सर को कुचलने का काम करेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद। ये भाजपा सांसद रामकृपाल यादव, दिल्ली से news4nation के लिए मैं धीरज सिंह।